सिर्फ दस साल की उम्र में क्रिकेटर बनने का सपना लिए यूपी का एक लड़का अपने सपनों के शहर मुंबई आता है। उस वक्त ना तो उसके पास पैसे थे और ना ही रहने के लिए छत, लेकिन जुनून और हौसले की कोई कमी नहीं थी। इसीलिए वो लड़का आजाद मैदान के टेंट में रहा, जमीन पर सोया, खाना बनाने से लेकर कपड़े धोने तक हर काम खुद किया और गुजारा करने के लिए ठेले पर पानी पूरी तक बेची। लेकिन उसने कभी हार नहीं मानी। नतीजन आज उसके नाम का डंका दुनिया भर में बजता है और T twenty world cup दो हज़ार चौबीस में उसे टीम इंडिया की तरफ से सेलेक्ट भी किया गया। ये कहानी है yashasvi jaiswal की, जिसने अपने बल्ले से गरीबी और लाचारी को ऐसे हिट मारी कि वो कोसों दूर जा गिरी। yashasvi jaiswal का जन्म अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार एक को यूपी के भदोही जिले में हुआ था और छह भाई बहनों में चौथे नंबर पर थे। पिताजी एक छोटी सी हार्डवेयर की दुकान चलाते थे तो माँ घर संभालती थी। यशस्वी को बचपन से क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था। गली क्रिकेट में उनका काफी नाम था। हर कोई उन्हें अपनी टीम में लेना चाहता था। तभी दस साल के यशस्वी को उनके सीनियर्स हमेशा कहा करते थे कि मुंबई जा, मुंबई जाकर ही खेल, यहाँ कुछ नहीं होने वाला। इसीलिए एक बार यशस्वी जिद पर अड़ गए कि मुझे मुंबई जाना है, लेकिन मुंबई का खर्च उठाना उनके पिता भूपेंद्र जायसवाल के बस की बात नहीं थी। इसीलिए उन्होंने यशस्वी को मुंबई में अपने भाई के घर ठहराने का फैसला किया। मगर मुंबई पहुंचकर भूपेंद्र जी को ये पता चला कि उनके भाई भी जैसे तैसे अपना गुजारा कर रहे हैं और उनके पास रहने के लिए इतनी जगह भी नहीं थी कि वह यशस्वी को अपने साथ रख सके। हालात चाहे जो भी हो, पर यशस्वी उनके भतीजे थे, इसीलिए उन्होंने एक उपाय निकाला। यशस्वी से कहा कि अगर तुम्हें ठीक लगे तो तुम उस दुकान पर काम कर सकते हो जहां वो रात को तुम्हें सोने की जगह भी दे देंगे। यशस्वी ने भी बिना सोचे समझे हाँ कर दी। इसी तरह महज ग्यारह साल की उम्र में यशस्वी परिवार से दूर अनजान शहर में भी रहते थे, नौकरी भी करते थे और क्रिकेट भी खेलते थे। लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि सपनों के शहर मुंबई में उनके सपने भी जरूर पूरे होंगे, लेकिन उससे पहले मुश्किलों भरा एक लंबा सफर तय करना पड़ेगा। खैर, मुंबई में उन्होंने आजाद मैदान में क्रिकेट की ट्रेनिंग शुरू की, जहां वो रोज सुबह जल्दी क्रिकेट खेलने जाया करते थे और बाकी समय डेयरी पर काम किया करते थे। यशस्वी साफ सफाई से लेकर चाय बनाना, दूध गर्म करना, लगभग हर छोटा मोटा काम डेयरी पर किया करते थे और रात हो जाने पर दुकान के सामने ही सो जाया करते थे। इसी बीच ग्यारह साल के उस वक्त यशस्वी ने सबसे कम उम्र में डबल सेंचुरी लगाकर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया। हालांकि उन्होंने कभी इसकी परवाह नहीं की और सिर्फ एक ही सपना देखते हुए अपने खेल पर ध्यान देते रहे कि उन्हें टीम इंडिया के लिए खेलना है।
वक्त निकलता गया, फिर एक समय ऐसा आया कि वह अपना पूरा ध्यान सिर्फ क्रिकेट में देने लगे, जिसके कारण यशस्वी डेयरी पर ज्यादा समय नहीं दे पा रहे थे। और ऐसे में एक दिन डेयरी के मालिक ने उनका सामान उठाकर बाहर फेंक दिया। उस दिन जब यशस्वी ग्राउंड से आए तब देर शाम हो चुकी थी और उनके पास रुकने के लिए कोई जगह नहीं थी। इसीलिए उन्होंने डेयरी के मालिक से रिक्वेस्ट करते हुए कहा, आज का दिन मुझे यहीं सो लेने दीजिए, सुबह होते ही मैं यहाँ से चला जाऊंगा। अगली सुबह उन्होंने अपने घर कॉल नहीं की क्योंकि वो अपने परिवार वालों को परेशान नहीं करना चाहते थे। इसीलिए ग्यारह साल का ये बच्चा अपने कंधे पर बैग्स का वजन ढोकर अपनी कर्मभूमि यानी आजाद मैदान पहुंचा। ये वही मैदान है जहां से सचिन तेंदुलकर, विनोद काम्बली और पृथ्वी शॉ जैसे कई बड़े बड़े खिलाड़ी उभरकर सामने आए और अब यशस्वी की बारी थी। खैर, यहाँ यशस्वी मुस्लिम यूनाइटेड क्लब के फाउंडर इमरान से मदद मांगी। तभी इमरान ने कहा कि अगर तुम एक मैच अच्छा परफॉर्म करोगे तो मैं तुम्हें टेंट में रहने की परमिशन दिलवा दूंगा। यशस्वी ने उस मैच में अपने बल्लेबाजी से सामने वालों की टीम के छक्के छुड़ा दिए, जिससे उन्हें टेंट में रहने की परमिशन मिल गई। यशस्वी बताते हैं कि उस वक्त मेरे लिए टेंट किसी जन्नत से कम नहीं था, क्योंकि मैं यहाँ पर रह सकता हूँ, अच्छी प्रैक्टिस कर सकता हूँ, सबसे पहले ग्राउंड में पहुंचकर खेलना शुरू कर सकता हूँ। लेकिन इस टेंट में सुविधा के नाम पर सिर्फ एक छत थी, उसके अलावा यहाँ ना तो बिजली थी और ना ही टॉयलेट। यशस्वी सुबह करीब आधा किलोमीटर दूर एक पब्लिक वॉशरूम में जाते थे, जो देर रात को बंद हो जाता था। यशस्वी बताते हैं कि उन्हें सबसे ज्यादा तकलीफ बारिश के दिनों में होती थी, क्योंकि मैदान में पानी भर जाता था, जिस कारण उन्हें बार बार टेंट की जगह बदलनी पड़ती थी। मगर इतने बुरे हालातों में भी यशस्वी ने अगले तीन साल ऐसे ही टेंट में गुजारे। बारह तेरह साल का छोटा सा बच्चा जो इतना स्ट्रगल कर रहा था, उसकी जिंदगी में एक समय ऐसा भी आया जब प्रैक्टिस के वक्त उसके दिमाग में सिर्फ यही चलता था कि आज रात खाना क्या खाऊंगा, क्योंकि उसके पास खाने के पैसे भी नहीं हुआ करते थे। इसी पैसों की कमी की वजह से रोज आठ से नौ पानी पूरी बेचा करते थे। पानी पूरी बेचने के साथ साथ वह क्रिकेट ट्रेनिंग के बाद कभी बीच में स्कोरिंग तो कभी अंपायरिंग और कभी कभी सिर्फ बॉल ढूंढ कर लाया करते थे और इस तरह उन्हें कुछ पैसे मिल जाया करते थे। इसके अलावा वो कॉर्पोरेट मैच खेलकर मैन ऑफ the match बनने की कोशिश में लगे रहते थे, जिससे इनाम में कुछ पैसे मिल जाते थे, जिससे कुछ दिन उनका गुजारा हो जाया करता था। हालांकि यशस्वी के पिता अपनी हैसियत के हिसाब से हर महीने यशस्वी को कुछ पैसे भेजते थे, लेकिन उतने पैसे मुंबई जैसे शहर में गुजारा करने के लिए काफी नहीं थे।
इसी तरह समय निकलता जा रहा था और इंडियन क्रिकेट टीम का हिस्सा बनना अब यशस्वी की चाहत ही नहीं बल्कि जरूरत बन गई थी, क्योंकि उनकी लाइफ में कोई प्लान बी नहीं था। इसीलिए जब शाम को वो आजाद मैदान में सोते तो उन्हें वानखेड़े स्टेडियम की लाइट्स दिखती थी, जिसे देख वो यही सपना देखते कि एक दिन मैं वहाँ जरूर खेलूंगा। लेकिन तीन चार साल तक उनकी लाइफ बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ रही थी, जो देख यशस्वी टूट चुके थे और उनके पिता उन्हें वापस घर लाने मुंबई भी पहुंचे थे। लेकिन यशस्वी ने कहा कि मैं क्रिकेट नहीं छोड़ूंगा। तभी उनके जीवन में उम्मीद की किरण बनकर आए ज्वाला सिंह। उनकी ज्वाला फाउंडेशन नाम से एक क्रिकेट एकेडमी है। साल दो हज़ार तेरह में ज्वाला सिंह ने पहली बार यशस्वी को खेलते हुए देखा और उन्होंने खुद यशस्वी को फ्री में ट्रेनिंग देने की ठान ली, क्योंकि ज्वाला सिंह भी क्रिकेटर बनने के लिए मुंबई आए थे, लेकिन वे सफल न हो सके और यशस्वी का स्ट्रगल देख उन्हें अपने पुराने दिनों की याद आ गई। उन्होंने यशस्वी के पिता को कॉल करके कहा कि अब आपके बेटे को बेहतरीन क्रिकेट बनाने की जिम्मेदारी मेरी है। साथ ही उन्होंने यशस्वी के खाने पीने से लेकर रहने की जिम्मेदारी भी खुद के कंधों पर उठा ली। अब यशस्वी को सफल क्रिकेटर बनने से कोई नहीं रोक सकता था। नतीजन साल दो हज़ार पंद्रह में यशस्वी ने गिल शील्ड क्रिकेट टूर्नामेंट में नाबाद तीन सौ उन्नीस रन बनाए और निन्यानवे रन देकर तेरह विकेट चटकाए और इनका ये record Limca book of world records में शामिल हुआ, जिसके बाद उन्हें इंडिया अंडर नाइनटीन टीम में हिस्सा लेने को मिला। साल दो हज़ार अठारह में उन्होंने अंडर नाइनटीन एशिया कप में तीन सौ अठारह रन की शानदार पारी खेलकर अपने नाम का डंका बजा दिया। अगले साल दो हज़ार उन्नीस में सत्रह साल के यशस्वी ने विजय हजारे ट्रॉफी की एक मैच में एक सौ चौवन बॉल्स पर दो सौ तीन रन बनाए और list A one day match में डबल सेंचुरी लगाने वाले दुनिया के सबसे यंगेस्ट प्लेयर बन गए। इतने शानदार परफॉर्मेंस की वजह से यशस्वी को दो हज़ार बीस में अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया में सेलेक्ट कर लिया गया। इस टूर्नामेंट में यशस्वी सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज थे। उन्होंने छह मैच में कुल चार सौ रन बनाए और पाकिस्तान के खिलाफ सेमीफाइनल में सेंचुरी लगाकर टीम इंडिया को फाइनल में पहुंचाया। उसी साल I P L auction में राजस्थान रॉयल्स ने yashasvi jaiswal को दो करोड़ चालीस लाख रुपयों में खरीदा। इसी तरह पानी पूरी बेचकर अपना गुजारा करने वाले इस लड़के ने सिर्फ अठारह साल की उम्र में अपने परिवार को गरीबी की बेड़ियों से आजाद करवा दिया था। हालांकि I P L दो हज़ार बीस में यशस्वी ने तीन मैच में सिर्फ चालीस रन ही बनाए, लेकिन दो हज़ार इक्कीस में भी राजस्थान रॉयल्स ने यशस्वी पर अपना भरोसा कायम रखा। उस साल उन्होंने दस मैच में पच्चीस के एवरेज से दो सौ उनचास रन बनाए। दो हज़ार बाईस में भी उन्होंने दस मैच में दो सौ अट्ठावन रन बनाए, लेकिन फिर आया साल दो हज़ार तेईस जब चौदह मैच में छह सौ पच्चीस रन बनाकर यशस्वी उस सीजन में राजस्थान रॉयल्स के सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बैट्समैन बन गए। इस सीजन यशस्वी ने दो और रिकॉर्ड बनाए थे। पहला तब जब उन्होंने चेन्नई सुपर किंग के सामने सिर्फ तिरालीस बॉल्स में सतहत्तर रन बना दिए थे और अपनी टीम को जीत दिलवाई थी। इस मैच की एंड में उन्होंने हैंडशेक करने के साथ महेंद्र सिंह धोनी के पांव भी छुए। वहीं दूसरा रिकॉर्ड तब बना जब उन्होंने मुंबई के वानखेड़ा स्टेडियम में मुंबई इंडियंस के खिलाफ बासठ बॉल्स में एक सौ चौबीस रन बनाए थे। वहीं इस साल की बात करें, I P L दो हज़ार चौबीस में यशस्वी ने मुंबई इंडियंस के खिलाफ सिर्फ साठ बॉल में एक सौ चार रन बनाए। अपनी इस इनिंग में इन्होंने सात छक्के और नौ चौके लगाए थे। इसी बीच इंडियन क्रिकेट टीम ने उनका टैलेंट देखा और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस में बाईस साल के yashasvi jaiswal को सिलेक्ट कर लिया गया। अब देखना ये है कि इस बार यशस्वी कितने रिकॉर्ड्स बनाते हैं। तो दोस्तों, आपको yashasvi jaiswal के स्ट्रगल की स्टोरी कैसी लगी और अगली वीडियो में आप कौन से बल्लेबाज की कहानी जानना चाहते हैं, कमेंट्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए और ऐसे ही दिलचस्प वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। हम आपको मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।